Hi everyone, very very good afternoon. आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करें हैं। चैप्टर का नाम है सेट, सेट थ्योरी। ठीक है, बहुत ही बढ़िया चैप्टर है। जिन बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ विथ मैथ के साथ करी है उन्होंने ये चैप्टर पढ़ा है सेट थ्योरी। जिन स्टूडेंट ने इलेवन ट्वेल्थ विथ मैथ करी है उन्होंने सेट थ्योरी पढ़ा होगा। बताओ कौन कौन से बच्चे हैं जिन्होंने सेट थ्योरी पहले से पढ़ा है। हेडिंग डालेंगे न्यू चैप्टर सेट थ्योरी। ये सेट थ्योरी जो चैप्टर है दोस्तों, ये आपके ना प्रोबेबिलिटी चैप्टर में काम आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जब आप प्रोबेबिलिटी चैप्टर पढ़ोगे उसके अंदर इसका बहुत बड़ा रोल होता है, प्रोबेबिलिटी चैप्टर के अंदर। ठीक है, सबसे पहले हमें लिखेंगे कितने टॉपिक हमें कवर करने हैं इस चैप्टर के अंदर। टॉपिक टू बी कवर, और एक एक करके टॉपिक कवर करते हुए चलेंगे। सबसे पहला आता है meaning of set. Meaning of set, set किसे कहते हैं। सबसे पहला टॉपिक हमारा आता है सेट किसे कहते हैं। दूसरा टॉपिक हमारे पे आता है method of set. Method of set. तीसरा टॉपिक हमारे पास क्या आता है, types of set. Types of set, ये हमारा तीसरा टॉपिक आता है। फोर्थ टॉपिक क्या आता है, टाइप्स ऑफ सेट के बाद फोर्थ टॉपिक क्या है, basic operation of set.
basic operation of set. Fifth topic हमारे पास क्या है? Property of set, properties of set, set की कितनी प्रॉपर्टी है, ठीक है। सिक्स टॉपिक हमारे पास आता है वेन डायग्राम। ये है दोस्तों टोटल कॉन्सेप्ट। उसके बाद आप पढ़ेंगे क्वेश्चंस, और सेवन करने हैं इलस्ट्रेशंस एंड क्वेश्चन। सेवन करने हैं इलस्ट्रेशन एंड क्वेश्चन। लिख लीजिए सर जल्दी से। चलिए स्टार्ट करते हैं मीनिंग ऑफ सेट से पहले, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हम सीखेंगे मीनिंग ऑफ सेट्स क्या है, फिर मेथड, फिर टाइप्स ऑफ सेट, फिर basic operations of set, then property, Venn diagram and then खत्म। तो इतने सारे कॉन्सेप्ट हमें पढ़ने हैं, एक से लेकर छह तक कॉन्सेप्ट है। उसके बाद क्वेश्चन और इलस्ट्रेशंस पे आ जाएंगे। आइए सबसे पहले हेड डालेंगे, कॉन्सेप्ट हमारा वन है meaning of set. Meaning of set देखिए लिखेंगे set is a well defined, set is a well defined collection of an of an object. Set is a well defined collection of an object. Point to be remember, point to be remember. The object of set, the object of set is called, the object of set is called its element or member.
दूसरा, सेट आर साथ साथ लिखते चलिए, generally denoted, set are generally denoted by capital letter, set are generally denoted by capital letter A B C, set A set B set C, इस तरीके से। तीसरा, and the element of set, and the element of set are denoted by, by small letter. Set के एलिमेंट होते हैं उनको हम स्मॉल लेटर से डिनोट करते हैं, जैसे कि छोटा ए, छोटा बी, छोटा सी, छोटा डी, इस तरीके से। पांचवा पॉइंट, पांचवा नहीं चौथा point, if the element x, if the element x is belongs to set B, belongs to set A, then it written as, then it written as x belongs to A, then it written as, then it written as x belongs to A. पांचवा, if the element y is not belongs to, to set B, then it written as y not belongs to B.
लिख लीजिए जल्दी से एक बार। चलिए, तो आपने लिख लिया है पूरा मीनिंग सेट का। अब मैं आपको इसके मतलब बताता हूँ अच्छे से कि सेट कहते किसे हैं, ठीक है, सेट क्या होता है, फिर ये सारी बातें हम सीखेंगे। एग्जाम्पल लेता हूँ, एग्जाम्पल नंबर वन, आप मेरे एग्जाम्पल का आंसर देंगे, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है, सही बच्चे आंसर देंगे। मैंने आपसे पूछा बताओ आपके दो क्रिकेट के फेवरेट प्लेयर, ठीक है, आपको कमेंट करना है, सिर्फ दो, बच्चे तीन बताने देते हैं। आपके दो कौन से फेवरेट क्रिकेट प्लेयर है, बताइए कमेंट करके। Name your two cricket favourite player, आपके कौन से दो फेवरेट प्लेयर हैं? तो अपने दो फेवरेट प्लेयर के नाम बताइए सर, अपने दो फेवरेट प्लेयर के नाम कमेंट करिए मुझे। हम पढ़ रहे हैं सेट, सेट का मीनिंग, सेट किसे कहते हैं, तो सेट किसे कहते हैं उसमें से आप अपने दो फेवरेट प्लेयर का नाम बताइए मुझे, जल्दी से कमेंट करिए, मैं वेट कर रहा हूँ। करो करो करो, दो फेवरेट क्रिकेट फेवरेट प्लेयर के नाम जल्दी से मुझे बताइए, बताओ। पहले मैं अपना लिख लेता हूँ। इंडियन की बात कर रहा हूँ तो धोनी पहला और दूसरा है सूर्य कुमार यादव। ये मेरे दो फेवरेट प्लेयर हैं। एक स्टूडेंट कह रहा है सर धोनी और रायना, हाँ रायना, धोनी और रायना। एक और स्टूडेंट कह रही है वर्षा जी, वर्षा कह रही है धोनी और सचिन, मतलब धोनी तो है ही, धोनी की जगह कोई नहीं ले सकता, धोनी और सचिन। अंजलि तू बता, अंजलि बताइए, अंजलि जल्दी से बता, आयशा भी बताएगी। दो फेवरेट क्रिकेट प्लेयर के नाम बताइए अपने इंडिया के।
नहीं। अंजलि कह रही है मेरे को क्रिकेट नहीं पसंद, चलो मैं इसके बारे में ले लेता हूँ। विराट, किसी को विराट पसंद है, किसी को, ठीक है, किसने विराट और धोनी कह दिया, किसी ने सचिन और सहवाग कह दिया, किसी ने सचिन और गांगुली कह दिया, आयशा कह रही है विराट और रोहित शर्मा। तो इस तरीके से इसका ले देता हूँ यहाँ पर। वैसे कह रहे हैं विराट और रोहित शर्मा, सबकी पसंद अलग अलग है, बिल्कुल सबकी पसंद बिल्कुल अलग अलग है। बट अब मैं आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, example number two, tell the letter start with J is, tell tell the month, tell the month which start from J, tell the month which start from J. अब मैंने आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा, अब मैंने आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा, मैंने कहा बताओ कि कितने मंथ ऐसे हैं जो जे से स्टार्ट होते हैं, ईयर में कितने ऐसे मंथ हैं जो जे से स्टार्ट होते हैं। तो सभी बच्चे मुझसे कहेंगे सर देखो हम बता रहे हैं आपको, पहला मंथ हो गया जनवरी, जे से स्टार्ट होता है, पहला हो गया जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। मतलब मेरे पास तीन ऐसे मंथ है जिनकी शुरुआत जे लेटर से होती है। अब मैं ये अपना बात बताऊं, मैं ये आयशा से पूछूं, मैं वर्षा से पूछूं, मैं केशव से पूछूं, मैं प्रशांत से पूछूं या मैं अंजलि से पूछूं, मैं किसी से भी पूछ लूं इस दुनिया में, मुझे सबका आंसर एक ही मिलेगा। और यही सवाल अगर मैं किसी से पूछूं मुझे सबका आंसर डिफरेंट मिलेगा। यही सवाल अगर मैं किसी और से पूछूं तो मुझे सबका आंसर डिफरेंट मिलेगा। और यही सवाल, ये वाला सवाल मैं पूछूं तो मुझे सबका आंसर सेम मिलेगा। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। Tell the month.
whose have, tell the month who have 31 days, 31 days, tell the month who have 31 days। मुझे वो महीने बताओ जिनके 31 दिन होते हैं। कौन कौन सा जरा बताना सर। वो महीने हो गए जनवरी में 31 दिन होते हैं, मार्च में 31 दिन होते हैं, मई में 31 दिन होते हैं, जुलाई में 31 दिन होते हैं, अगस्त में 31 दिन होते हैं, अक्टूबर में 31 दिन होते हैं और दिसंबर में 31 दिन होते हैं। तो हमारे पास टोटल 1 2 3 4 5 6 7 आ रहे हैं जिसका आंसर एक। इसका सवाल भी, ये सवाल भी मैं हजार लोगों से पूछूंगा, उन सबका समान, अ, सबका आंसर जो है वो एक ही आएगा। ये सवाल मैं हजार लोगों से पूछूंगा, सबका आंसर एक आएगा, पर ये वाला सवाल मैं हजार लोगों से पूछूंगा, सबका आंसर डिफरेंट आएगा, राइट। देखिए, जब आप कुछ पूछते हैं, जब आप कुछ पूछ रहे हैं, चाहे वो एक से पूछो, चाहे वो 10 से पूछो, चाहे 100 से पूछो, चाहे लाख से पूछो, सभी का अगर सेम आंसर हो दोस्तों उसको कहते हैं वेल डिफाइंड। क्या कहते हैं उसको? Well defined. वेल डिफाइंड का मतलब है वेल डिफाइंड कहते हैं, क्या कहते हैं? Well defined. ये हमारा वेल डिफाइंड है, ये भी वेल डिफाइंड है। जब सबके आंसर सिमिलर होते हैं उसको हम क्या नाम देते हैं? Well defined. क्या ये वेल डिफाइंड है? क्या ये वेल डिफाइंड है? नहीं सर, ये वेल डिफाइंड नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पर आंसर सबके अलग-अलग आएंगे। तो सबसे पहले आपने एक वर्ड सीखा वेल डिफाइंड, ठीक है। सबने आप सबसे पहले आपने वर्ड सीखा वेल डिफाइंड। अब मैं अपना एग्जाम्पल नंबर 2 जो है, जिसमें मुझे बता, बोला था स्टार्ट लेटर विद जे, जो मेरा एग्जाम्पल नंबर 2 था, month start with J letter, month start with J letter. तो आपने मुझसे कहा था सर 3 महीने हैं, एक है जनवरी, एक है जुलाई, एक है जून और एक है जुलाई। 3 लेटर है जो जे वर्ड से स्टार्ट होते हैं। अब मैंने इनको इस ब्रैकेट में लिख दिया। क्या ये वेल डिफाइंड है? क्या ये वेल डिफाइंड है? हाँ सर। वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है? अगर ये सवाल मुझसे पूछे जाए, आपसे पूछा जाए, या 100 लोगों से पूछा जाए, या करोड़ों लोगों से पूछा जाए, सबका आंसर अगर सिमिलर आए, सबका आंसर एक ही हो, तो उसको वेल डिफाइंड कहते हैं। जब हम वेल डिफाइंड को कलेक्ट कर लेते हैं, एक ब्रैकेट लगाकर इकट्ठा कर लेते हैं, जब हम किसी वेल डिफाइंड डाटा या एलिमेंट्स को इकट्ठा कर लेते हैं एक साथ और क्या कर लेते हैं, एक ब्रैकेट लगा देते हैं। इस ब्रैकेट को आज के बाद बोलेंगे सेट ब्रैकेट। क्या नाम दिया जाएगा इस ब्रैकेट को? नाम दिया जाएगा सेट ब्रैकेट। ये हमारा सेट ब्रैकेट होगा, सेट ब्रैकेट, ये हमारे सेट ब्रैकेट है, ठीक है। तो जब मैं किसी भी एलिमेंट को जो वेल डिफाइंड है, जब मैं कलेक्ट करता हूं, जब आप वेल डिफाइंड डाटा को कलेक्ट करते हो और उसको सेट ब्रैकेट में लिखते हो, उसी को सेट कहा जाता है। तो मैं इसको बोलता हूं सेट। इसका एक नाम देता हूं सेट ए। जब भी आप सेट को डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं, और जब आप अंदर लिखते हैं तो स्मॉल लेटर से लिखते हैं, ठीक है। अंदर हमेशा स्मॉल लेटर से लिखते हैं। मैं इसको ठीक करता हूं, फिर दोबारा स्मॉल से लिखता हूं सारी चीजें। कैपिटल लेटर का वर्ड यूज नहीं करते अंदर, स्मॉल लेटर करते हैं, जैसे कि जनवरी, जून और जुलाई, ठीक है। तो अब जरा डेफिनेशन पढ़ना। Set is a well defined collection of an object. Object का मतलब क्या हुआ? एलिमेंट। जब हम कोई भी एलिमेंट, ये सब क्या है हमारे लिए, जनवरी, फरवरी, जनवरी, जून, जुलाई क्या है, ये क्या है मेरे लिए, ये सर ऑब्जेक्ट है। ये क्या है सर? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट को मैंने क्या करा हुआ है? कलेक्ट भी करा हुआ है। ऑब्जेक्ट को आपने क्या करा है? कलेक्ट करा है। और ऑब्जेक्ट कैसे है? ऑब्जेक्ट का मतलब एलिमेंट्स। एलिमेंट कैसे है? वेल डिफाइंड है। जहां पर ये तीन बातें होती है उसी को हम सेट कहते हैं। Set is a collection of, set is a well defined collection of an object. किसी भी ऑब्जेक्ट, कैसा ऑब्जेक्ट होना चाहिए? वेल डिफाइंड होना चाहिए। वेल डिफाइंड का मतलब क्या है? जिससे भी आंसर पूछो सबका आंसर सेम ही निकले, वो वेल डिफाइंड होता है। उस ऑब्जेक्ट, उनके ऑब्जेक्ट के कलेक्शन को हम सेट कहते हैं। आप उसको एक जगह कलेक्ट कर लो, सेट है। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल दिया था, एग्जांपल नंबर टू, मैंने आपको एग्जांपल दिया था एग्जांपल नंबर थ्री में, मंथ हैव थर्टी वन डेज। कितने ऐसे महीने हैं जिसमें थर्टी वन डेज होता है। अब मैंने इसको सेट बी मान लिया। अब सभी का आंसर सेम आएगा। तो जब आप वो सारे मंथ लिखोगे जिसमें थर्टी वन डेज होते हैं और उसको एक जगह लिख देते हैं और सेट ब्रैकेट में बंद कर देते हैं, इसका मतलब वो कलेक्ट हो गया। जब वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स को एक जगह लिख देते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं, कलेक्ट करने के लिए हमें सेट ब्रैकेट में बंद करना होता है, उसी को सेट कहते हैं। बस क्या क्या होगा, जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर। तो मैं जब वेल डिफाइन एलिमेंट्स को, ये सारे वेल डिफाइंड है क्योंकि सब एक ही आंसर देंगे, और इसको मैं जब सेट ब्रैकेट में लिखता हूँ इसका मतलब क्या है, कलेक्ट कर लिया, इकट्ठा कलेक्ट कर लिया, एक जगह रख दिया, तो ये बन जाएगा क्या, सेट। तो क्या बन जाएगा दोस्तों, सेट बन जाएगा। समझ में आया? तो बस कुछ नहीं करना, वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स को इस सेट ब्रैकेट में लिख देना है तो बन जाता है वो सेट। पर मैं इसको नहीं लिख सकता क्योंकि सबका डिफरेंट आंसर होगा, ये वेल डिफाइंड है नहीं। The object of a set is called element of member. The object जो है ये जनवरी जून जुलाई, ये ऑब्जेक्ट है, इसी को क्या कहा जाता है, इसी को एलिमेंट भी कहा जाता है। यही हमारा क्या होता है, एलिमेंट या फिर मेंबर, इसी को एलिमेंट कहते हैं। ये सब क्या है, सारे के सारे ये एलिमेंट है, ठीक है सर। ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं और एलिमेंट भी कह सकते हैं। Set are generally denoted by a capital letter, जैसे कि मैंने अभी डिनोट करा सेट ए है, सेट बी है, तो जब भी आप सेट को डिनोट करोगे तो कैपिटल लेटर में डिनोट करते हैं। देखो यार सेट ए है, इसको मैंने सेट बी डिनोट करा, ठीक है। इसके बाद and the element of set, set के अंदर जो एलिमेंट है, सेट के अंदर जो एलिमेंट है वो क्या होगा, स्मॉल लेटर में होगा। मैं एग्जांपल लेता हूं, एक सेट सी है वोवल्स का, सेट सी है एक वोवल्स का, मुझे बताओ कितने होंगे वोवल्स सेट सी में? Sir A E I O U. तो सेट जो आपने डिनोट करा वो तो कैपिटल लेटर होगा और जो अंदर एलिमेंट होंगे वो स्मॉल लेटर के होंगे। तो वोवल्स भी एक सेट है या नहीं है? यस सर। वोवल्स कितने होते हैं? ए ई आई ओ यू। मेरे से पूछो, अनेक लोगों से पूछो, हजार लोगों से पूछो, सबका आंसर सिमिलर रहेगा। इसका मतलब वोवल्स एक क्या है, सेट है, है ना। वोवल्स क्या है, एक सेट है जो वेल डिफाइंड हो। मतलब आप वेल डिफाइंड समझो कि जो मैं पूछ रहा हूं क्वेश्चन, आप मन में ये सोचो जो भी क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं क्या वो सभी एक ही आंसर देंगे, उसका नहीं देंगे। अगर जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं उसका आंसर मेरा जो आ रहा है वो सभी का एक ही आएगा तो फिर वो वेल डिफाइंड होगा। अच्छा मुझे बताइए, मुझे बताइए क्या ए जो है वो इस सेट में है? क्या ए जो है वो सेट सी में है? हाँ सर सेट सी में है, तो इसका मतलब बिलोंग्स कर रहा है। ए जो है सेट सी में बिलोंग कर रहा है। क्या डी जो है वो सेट सी में है? सर डी जो सेट सी में है, सर नहीं, डी सेट सी में नहीं है, इसका मतलब नॉट बिलोंग्स। समझ में आया? ये वाला साइन किसका होता है? बिलोंग्स का। इस सेट ए जो है, ए एलिमेंट जो सेट सी में है, इसका मतलब ये बिलोंग्स कर रहा है, और जो डी है वो सेट सी में नहीं है, इसका मतलब नॉट बिलोंग्स।
लो जी, क्या आपको सारा समझ में आ गया सेट क्या होता है? Set is a well defined collection of an object. किसी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के कलेक्शन को, वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट के कलेक्शन को सेट कहा जाता है। ठीक है, आप एक एग्जांपल बताइए। चलिए आप एक एग्जांपल बताइए, सेट क्या होगा? आप सोचिए क्या क्या हो सकता है एग्जांपल जिसमें वेल डिफाइंड निकले। बहुत बढ़िया, अंजलि ने कहा कि मान लो अगर मैं किसी से पूछूं कि वीक्स नेम कौन से होते हैं तो सभी एक ही जवाब देंगे, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. ये भी एक आंसर हो सकता है वीक्स। और ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे आएंगे। जैसे कि आपने बोला कि natural number less than ten क्या होंगे, वो भी एक क्या है, सेट है। Natural number less than ten क्या होगा, एक से लेकर नौ तक, और सभी का आंसर सेम होगा। आपने कहा set of a even number, even number का सेट, इवन नंबर भी एक सेट बन सकता है, क्योंकि इवन नंबर अगर कलेक्शन करेंगे तो दो चार छह आठ दस यही होगा, राइट। इवन नंबर का कलेक्शन होता है, प्राइम नंबर का सेट बोल सकते हैं, क्योंकि जिसके आंसर एक ही आए वो हम क्या कहेंगे, ऑड नंबर का सेट कह सकते हैं, है ना। वो क्या कहेंगे हम, वही हमारा क्या है दोस्तों, सेट कहलाएगा। Prime number less than twenty, बहुत बढ़िया, ये भी हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे, अब समझ में आ गया आपको वेल डिफाइंड क्या होता है। ठीक है, तो हमारा ये पहला पॉइंट खत्म हो गया है जहां पर हमने सीखा। देखो यहां पर लिखा है if element x, अगर कोई एलिमेंट एक्स किसी सेट को बिलोंग कर रहा है तो लिखेंगे एक्स बिलोंग्स टू ए, और अगर कोई वाई एलिमेंट बी सेट को बिलोंग नहीं कर रहा तो Y not belong to B. जैसे कि मैंने कहा इसमें, इसमें मैंने जैसे कि कहा कि ये ए है, ये इस पे आ रहा है, हाँ आ रहा है, तो ए सेट सी को बिलोंग कर रहा है, डी इसमें नहीं आ रहा तो डी सेट सी को बिलोंग नहीं कर रहा, not belong का साइन ये रहा और बिलोंग्स टू का साइन ये रहा। This is done. तो सबसे पहले हमारा मीनिंग था, तो मीनिंग हमारा खत्म हो गया कि सेट किसे कहते हैं, सेट समझ में आ गया। A set is a well defined collection of an object. किसी भी ऑब्जेक्ट को वेल डिफाइंड कलेक्ट कर लेते हैं, वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट को कलेक्ट करना ही सेट कहलाता है। अब हम पढ़ रहे हैं मेथड ऑफ सेट। हमारा दूसरा पॉइंट आ जाता है मेथड ऑफ सेट।
Method of set. There are two methods, पहला और दूसरा। दो मेथड होते हैं सेट्स के। एक होता है set builder method, set builder form, एक होता है रोस्टर फॉर्म। दोस्तों हमारे पास दो मेथड होते हैं सेट को लिखने के, एक होता है सेट बिल्डर फॉर्म और एक होता है रोस्टर फॉर्म। ठीक है जी। अच्छा, रोस्टर फॉर्म का दूसरा नाम है, रोस्टर फॉर्म का एक दूसरा नाम भी है टेबुलर फॉर्म। रोस्टर फॉर्म को टेबुलर फॉर्म नाम से भी जानते हैं। और set builder form, set builder form का एक दूसरा नाम है सेलेक्टर मेथड। सेलेक्टर मेथड कभी कभी क्या होता है, देखो ओरिजिनल नाम, देखो मेन नाम तो ये फेमस है सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म, बट कभी कभी क्वेश्चन में क्या था, एक बार क्वेश्चन मैंने पढ़ाया सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म पढ़ा दिया बच्चों को, और मैं ये बताना भूल गया कि सेट सेट बिल्डर फॉर्म को ही सेलेक्टर मेथड कहते हैं, और वहां पर लिखा है कि सेलेक्टर मेथड सॉल्व करके दिखाओ। अब स्टूडेंट कंफ्यूज हो गया। जब पेपर क्या होते थे, रिटर्न बेसिस पर होते थे, ऑफलाइन रिटर्न बेसिस पर होते थे, तब स्टूडेंट कंफ्यूज हो गया कि यार ये ये सेलेक्टर मेथड क्या है, वो तो मैं कभी पढ़ाया नहीं। तो उसी को ही सेलेक्टर मेथड को ही सेट बिल्डर फॉर्म कहते हैं। ठीक है, तो आइए सीखते हैं दोनों ही मेथड को, और आज की क्लास में मेथड जरूर कंप्लीट करेंगे। तो पहला हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, convert the convert the roster form into set builder form. Convert the roster form, हम क्या करेंगे, रोस्टर फॉर्म को सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, into set builder form. Convert the roster, नहीं पहले मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, पहले मैं आपको एक मिनट रुको, पहले आपको ये पता लूँ कि रोस्टर फॉर्म कौन सी होती है और सेट बिल्डर फॉर्म कौन सी होती है। सेट बिल्डर फॉर्म किस तरीके से दिखती है, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म किस तरीके से दिखती है, और दूसरा रोस्टर फॉर्म किस तरीके से दिखती है। पहले ये पहचानो कि कौन सी फॉर्म जो सेट बिल्डर फॉर्म है वो किस तरीके से दिखेगी और रोस्टर फॉर्म किस तरीके से दिखेगी।
चलिए देखिए, मान लो एक मैंने लिखा सेट ए, उसमें मैंने लिख दिया इवन नंबर अप टू टेन, दो चार छः आठ दस। दोस्तों जो ऐसी फॉर्म में होगा उसको हम रोस्टर फॉर्म कहेंगे या फिर टेबुलर फॉर्म कहेंगे। जो दो, जो एक नंबर्स की फॉर्म में होता है, ए बी सी डी, दो चार छः आठ दस, एक दो तीन चार, इस तरीके की फॉर्म को हम क्या कहते हैं, रोस्टर फॉर्म कहते हैं। जबकि अगर इस फॉर्म को मैं कैसे कन्वर्ट करूं, देखो इस तरीके से सेट ए बिलोंग करता है, कैसे लिखने के, लिखने का तरीका क्या है, एक्स सच दैट एक्स, क्या बोलते हैं, एक्स सच दैट, इस दो बिंदु का मतलब है such that x, x such that x equal to two की पावर एन, टू की पावर एन। ये मैंने बना दिया एक ऑपरेशन, ये क्या कर दिया मैंने, एक ऑपरेशन करा कि एक्स किसको, एक्स की वैल्यू, एक्स किसको बिलोंग करता है, एक्स जो है, सुनो पहले वाला इसका मतलब है सेट ए, सेट ए में क्या है, ये एक्स की वैल्यू आएगी, मतलब सेट ए किसको बिलोंग कर रहा है, इस एक्स को बिलोंग कर रहा है। अब एस की वैल्यू निकालूंगा ऐसे, एस की वैल्यू निकालनी होगी टू की पावर एन को, where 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 n equal to one two three four, नहीं टू की पावर एन नहीं, टू की पावर एन नहीं आएगा, टू एन आएगा, वेयर एक दो तीन चार पाँच। सुनना, ये मेरा क्या है, x is equal to two n है, ठीक है, ध्यान सुनना। इस तरीके की फॉर्म को सेट बिल्डर फॉर्म कहते हैं। लिखने के तरीका, ऑपरेशन की फॉर्म को सेट बिल्डर, जब आप इस तरीके से बनाते हैं उसको सेट बिल्डर फॉर्म कहते हैं। लिखने का तरीका होता है एक्स सच दैट एक्स, अगर जो एक्स की वैल्यू आएगी वही सेट होगा, मतलब ये पूरी वैल्यू किसको बिलोंग कर रही है, एक्स को बिलोंग कर रही है। अब एक्स क्या, एक्स किसके बराबर है, टू एन के बराबर। मैंने क्या बोला, एक्स किसके बराबर है, टू एन के बराबर। एन की वैल्यू क्या है, वन। जब मैं एन की वैल्यू वन डालूंगा तो मेरा क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, देखो आ गया। फिर एन की वैल्यू मैं टू डालूंगा तो मेरा क्या आ जाएगा, टू टू या फोर, देखो आ गया। एन की वैल्यू थ्री डालूंगा, टू थ्री या सिक्स, वो देखो वहाँ। फोर डालूंगा, एन की वैल्यू क्या आ जाएगा, टू फोर या एट, वो देखो एट। और एन की वैल्यू फाइव डालूंगा, टू फाइव या टेन, वो देखो टेन। जब आप इस फॉर्म में लिखते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म कहते हैं। इस तरीके से इसको और दूसरी तरीके से भी लिखा जा सकता है। कैसे, देखो set A equal to x such that x, ये तो लिखना ही पड़ेगा। ये वाला एक्स जो इस एक्स से, देखो ये जो एक्स है वो इक्वल टू में ये ऑपरेशन का है, इधर वैल्यू पुट करूंगा तो एक्स आएगा, और इस एक्स की वैल्यू जो भी आएगी, जैसे इस एक्स की वैल्यू आ रही थी दो चार छह आठ दस, देखो यहाँ पुट करो ना वन, एन की वैल्यू वन पुट करूंगा एक्स दो आएगा, एन की वैल्यू टू पुट करूंगा एक्स का आएगा, चार। तो ऐसे ये सारी वैल्यू पुट करूंगा इनकी, तो x की वैल्यू आ जाएगी दो चार छह आठ दस। तो जो x की वैल्यू है वही एक सेट है। ये वाला x को बिलोंग कर रहा है सेट ए को। सेट ए कह रहा है कि ये x है, x की वैल्यू जो भी होगी वो सेट ए माना जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आई थी, दो चार छह आठ दस। तो x की वैल्यू दो चार छह आठ दस आई है। इधर जो x की वैल्यू आई है वही x की वैल्यू ये होगी, और जिसकी x की वैल्यू जो होगी वही सेट ए होगा। मतलब ये बन गया, राइट। इसको मैं किस तरीके से लिख सकता हूं, और दूसरा तरीका इसको ऐसे लिख सकता हूं, x such that x equal belongs to, ऐसे लिखता हूं x such that x belongs to even number, सीधा लिख सकते हैं इवन नंबर, ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं, सीधे लिख दो even number up to ten. दस तक के इवन नंबर को ही हम x belong कर रहा है, दस तक के इवन नंबर को। अब दस तक के इवन नंबर बताओ कौन से होते हैं, दो चार छह आठ दस, यही तो होते हैं। तो s की वैल्यू क्या निकली, वो देखो s क्या कह रहा है, ये वाला x कह रहा है कि x एक इवन नंबर है अप टू टेन, तो x belongs to क्या कर रहा है, इवन नंबर दस तक। तो x की वैल्यू क्या आएगी, दो चार छह आठ दस, और जो ये x की वैल्यू वही x की वैल्यू, और ये x की वैल्यू किसके बराबर है, सेट ए के बराबर है। तो सेट ए आ जाएगा मेरा दो चार छह आठ दस। लो जी सर, ठीक है। तो ये हो गई सेट बिल्डर फॉर्म, इस तरीके से दिखती है, और ये हो गई रोस्टर फॉर्म जो इस तरीके से दिखती है। अब आ जाओ, अब सीखते हैं how convert roster form into set builder form. Convert the roster form into set builder form. मेरे को रोस्टर फॉर्म क्वेश्चन में गिवन होगी और उस फॉर्म से मुझे सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो रोस्टर फॉर्म को मैं सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा हूँ। Convert roster form into set builder form. लो जी, मेरा पहला एग्जांपल है, मेरे को एक सेट ए दे रखा है जो कि दे रखा है एक दो तीन चार पाँच। आप इसको सेट बिल्डर फॉर्म कैसे बनाएंगे, देखो ऐसे set A equal to format वही रहेगा, x such that x belongs to natural number, natural number less than less than six, छह से कम नेचुरल नंबर कौन से होते हैं, एक दो तीन चार पाँच। या इसको वो और तरीके से ले सकते हैं, x such that a is equal to x such that x belongs to x such that x belongs to नहीं, अब x such that x is equal to n where n equal to one two three four five। मैंने x की वैल्यू क्या बोला, n बोल दिया। X मेरा क्या है, n है, और n की वैल्यू क्या होगी, पुट करो एक दो तीन चार पाँच। जब n की वैल्यू एक दो तीन चार पाँच करूंगा तो s की वैल्यू भी एक दो तीन चार पाँच आएगी यार। ऐसे आप लिख सकते हैं, और भी तरीका हो सकता है इसका, ठीक है। इसके बाद जरा आ जाओ, दूसरा वाला क्वेश्चन और क्वेश्चन सॉल्व करो। जैसे कि मैंने लिखा सेट ए, सेट बी लिख देता हूँ अब, सेट बी दो एक, बताइए सर, ये एक रोस्टर फॉर्म मैंने आपको दे दिया, अब इससे सेट बिल्डर फॉर्म बनाना है। बनाइए, आप दिमाग लगाइए, मैं नीचे करता हूं। Set B equal to, set B equal to x such that x equal to क्या होगा, वेयर एन की वैल्यू होगी वन से लेकर दस तक। क्या होगा बीच में से? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। X such that x is equal to n का स्क्वायर होगा। क्या होगा, n का स्क्वायर। n की पावर स्क्वायर करूंगा, क्यों, n की जगह वन डालूंगा, वन का स्क्वायर वन, n की जगह पर टू डालूंगा क्योंकि n एक से लेकर दस तक डालना है, n की जगह पर टू डालूंगा दो का स्क्वायर चार, तीन डालूंगा तीन का नौ स्क्वायर, पांच डालूंगा पांच का स्क्वायर पच्चीस, छह डालूंगा छह का छत्तीस, सात डालूंगा सात का उनचास। इस तरीके से समझ में आ रहा है? बहुत बढ़िया, ये आपको समझ में आ गया। अब यहां पर सीख रहे हैं convert set builder form into roster form, convert into roster form. अब मैं सेट बिल्डर फॉर्म को रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा। अब वो कैसे कन्वर्ट होगी? अब सेट बिल्डर फॉर्म आपको किस तरीके से देखी होगी, ऐसे देखो, set A equal to x such that x equal to two की power n where n equal to one से लेकर पांच तक। तो अब इसको आपको set builder form roster form बनानी है, तो बड़ा सिंपल है, बस एन की वैल्यू पुट करते जाओ, एक्स आ जाएगा, और जो एक्स होगा वही एक्स की वैल्यू है। तो एन की वैल्यू पुट करेंगे वन, तो टू की पावर वन क्या हो जाएगा, टू, ठीक है ना। फिर एन की जगह पुट करेंगे टू, दो दूनी चार, एन की जगह पुट करेंगे थ्री, तो एन की दो की पावर तीन हो जाएगा, एन की जगह थ्री पुट करेंगे दो की पावर दो दूनी चार दूनी आठ।
फिर एन की जगह पुट करेंगे चार, तो दो की पावर फोर हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, और ये एन की दो की पावर फाइव हो जाएगा थर्टी टू। तो आपको एक सेट बिल्डर फॉर्म से रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। क्या आपको समझ में आया? ये हो गया पहला एग्जाम्पल। अब दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे। एक सेट बी है, वो कह रहा है x such that x belongs to belongs to three की power three n where n equal to एक से लेकर पांच तक। अब मुझे बताओ इसकी रोस्टर फॉर्म क्या होगी, निकालो सर जल्दी से। सेट बी क्या होगा, तीन वन डालूंगा एन की जगह, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री फाइव जा फिफ्टीन। ये होगा सर, समझ में आ गया? तो ये हमारी सेट बिल्डर फॉर्म है, ये रोस्टर फॉर्म है, ये रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया मैंने इसको, ये रोस्टर फॉर्म है, ये दोनों रोस्टर फॉर्म है और वो ऊपर सेट बिल्डर। तो सेट बिल्डर से रोस्टर में कन्वर्ट करा और रोस्टर फॉर्म से सेट बिल्डर में कन्वर्ट करा। ये हमारी सेट बिल्डर फॉर्म है, इसको हम सेलेक्टर मेथड भी कहते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म। लो जी, तो मेथड ऑफ सेट भी हमारा खत्म हो गया। तो हमारी पहली क्लास के अंदर हमने क्या करा, हमने पहली क्लास में ये दो कंप्लीट कर लिया, ये तो हम कंप्लीट कर लेते हैं अपनी फर्स्ट क्लास में, कंप्लीट इन फर्स्ट क्लास, पहली क्लास में हमने ये कंप्लीट कर दिया। अब हम अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे टाइप्स ऑफ सेट, फिर इस तरीके से चलेगा, मतलब एक क्लास इस पे लगा देंगे, एक दो इस पे लगा देंगे, फिर एक, मतलब दो से तीन क्लास में आपके कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएंगे सारे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट कर देंगे। तो आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करेंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, शुरुआत में इतना करेंगे। कल हम टाइप्स ऑफ सेट पढ़ेंगे, अगर एक कम रहे तो मैं इसको ये भी स्टार्ट कर दूंगा, तो नेक्स्ट क्लास में ये दोनों कर लेंगे, उसकी नेक्स्ट क्लास में ये दोनों कर लेंगे, तो तीन क्लास में हमारा सारे कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे इलस्ट्रेशन एंड क्वेश्चन जो बच गए, ठीक है। तो यहाँ पर खत्म करते हैं क्लास, बाय बाय।